हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं बेंगलोर का बहुत ही फेमस baigan ka khatta, जो कि यहाँ की शादियों में अक्सर बनाते रहते हैं और ये बहुत फेमस भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तीन tablespoon Peanuts को लेंगे और उसको अच्छे से dry roast करके इसका छिलका निकाल लेंगे। और फिर इस तरह के कुछ मसाले लेंगे जिसमें आ जाएंगे zeera methi का मसाला। zeera methi का मसाला जो बेंगलोर में हमेशा तैयार रहता है और जो लोग बेंगलोर से हैं उनको पता होगा कैसे बनाते हैं और इसे कैसे बनाते हैं मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पर हम लेंगे पाँच कलियाँ लहसुन के और हाफ टी स्पून हम लेंगे तिल और एक medium साइज़ की प्याज को हम स्लाइस करके ले लेंगे और इन सारे मसालों को अच्छे से फाइन पेस्ट में बना लेंगे ग्राइंड करके। और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी धनिया भी। अब यहाँ पे मैंने एक कैसरोल लिया है, इसमें मैंने दो tablespoon Oil गरम कर लिया है। आप किसी में भी बना सकते हैं, पतीले में, कैसरोल में, पैन में या फिर कुकर में भी बना सकते हैं, कोई मसला नहीं है। जैसे ही Oil गरम हो जाएगा इसमें ऐड करेंगे दस से पंद्रह काली मिर्चें और थोड़ी कड़ी पत्ता। अब हम इसमें ऐड करेंगे Baingan. यहाँ पे मैंने 250 ग्राम्स Baingan लिए हैं जिसको काट के मैंने वॉश कर लिया है। तो डायरेक्टली अब हम इसमें Oil में Baingan को ऐड करेंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। बैंगनों को बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। कम से कम चार से पाँच मिनट तक हमें बैंगनों को अच्छे से फ्राई करना है। अब इस पॉइंट पे हम ऐड करेंगे zeera methi, Peanuts, लहसुन वगैरह जो भी मसाला हमने ग्राइंड करके पेस्ट बना के जो रख लिया था वो मसाला अब हम इसमें ऐड करेंगे। जार में थोड़ा पानी डालेंगे और जितना भी बचा कुचा मसाला उसमें लगा हुआ है उसको अच्छी तरह से निकाल के हम यूज़ करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा भी मसाला या कुछ भी हो हमें वेस्ट नहीं करना है। और अब इस पॉइंट पे हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे और लिड को बंद करके बैंगनों को 80% तक पका लेंगे। बैंगनों को पकते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और 80% तक हमारे Baingan अच्छी तरह से गल चुके हैं। तो अब इस पॉइंट पे हम ऐड करेंगे नारियल का पेस्ट और टमाटर का पेस्ट। अब हम इसमें हाफ कप नारियल को अच्छे से ग्राइंड करके पेस्ट बना के ऐड करेंगे। चार medium साइज टमाटर का भी पेस्ट बना के ऐड करेंगे। अच्छा सा मिक्स देंगे, लिड को क्लोज करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। Baingan के खट्टे में इमली का भी इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे मैंने इमली यूज़ नहीं किया है क्योंकि जो टमाटर मैंने लिए हैं वो बहुत ही खट्टे हैं। अगर आप मीठे टमाटर यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा इसमें इमली का पल्प भी ऐड कर ले खट्टाई के लिए। पाँच मिनट बाद हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ teaspoon लाल मिर्च पाउडर, दो चुटकी हल्दी, एक teaspoon धनिया पाउडर। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक teaspoon नमक डाला है। सारे स्पाइसेस ऐड करने के बाद एक अच्छा सा मिक्स देंगे और लिड को क्लोज़ करके एक उबाल आने तक इसको अच्छे से पकाएंगे। Baingan ka khatta में अच्छा सा उबाल आ चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑयल स्प्लिट हो चुका है और ग्रेवी भी दानेदार हो चुकी है। इसका मतलब कि सारे मसाले बिल्कुल पक चुके हैं और हमारा baigan ka khatta तैयार है सर्व करने के लिए। इसको शादियों में बिरयानी के साथ सर्व किया जाता है और कोई भी दावतें हो, फंक्शंस हो, कुछ भी हो, बिना baingan ka khatta के दावतें मुकम्मल नहीं होती है बैंगलोर में। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको कैसी लगी। अगर कोई भी क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर रिप्लाई करूँगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इस रेसिपी को बनाएं और फैमिली के साथ एंजॉय करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।